सुप्रभात, मैं सुनील कुमार career zone की ओर से आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज का विषय है समता का अधिकार। पिछले वीडियो में हम बताए थे कि भारत में मूल अधिकार का विकास कैसे हुआ था। आज बात करेंगे समता के अधिकार के बारे में। समता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है और विभिन्न अनुच्छेद में क्या-क्या प्रावधान है। समता के अधिकार का वर्णन संविधान के अनुच्छेद 14 से लेकर के 18 तक में है और अनुच्छेद 14 में है कि विधियों का समान समता और विधियों का समान संरक्षण। इसका मतलब क्या हुआ कि राज्य एक ऐसा कानून बनाएगा जिसके नज़रों में भारत में रहने वाले सभी व्यक्ति एक समान होंगे, यानी कानून के नज़रों में एक समान होंगे। दूसरा, विधियों का समान संरक्षण। इसका अर्थ होता है कि राज्य के अधीन रहने वाले सभी व्यक्तियों को समान रूप से संरक्षण दिया जाएगा। अब दो महत्वपूर्ण बात जानें कि विधि के समक्ष समता की अवधारणा कहाँ से लिया गया है और समान संरक्षण की अवधारणा। विधियों के समक्ष समता की अवधारणा ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है, जबकि समान संरक्षण की अवधारणा अमेरिका के संविधान से लिया गया है। यह तो कानूनन विधि सम्मत लिखा गया है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि सभी व्यक्ति कानून के समक्ष एक समान है। इसके अपवाद हैं, जैसे राष्ट्रपति, राज्यपाल, उपराष्ट्रपति, संसद, विधानमंडल के सदस्य, ये सभी अपवाद हैं जिनको कि विशेष अधिकार प्राप्त है। सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के अनुसार भी आयु, लिंग, क्षेत्र, कारोबार, अनुभव या अपराध के प्रकृति के आधार पर भी छूट प्राप्त है। अब जैसे कोई बाल अपराधी हैं और कोई वयस्क अपराधी, एक ही अपराध के लिए वयस्क को कड़ी से कड़ा कड़ी सज़ा दी जा सकती है, यहाँ तक कि फांसी की सज़ा भी दी जा सकती है। लेकिन अगर कोई बाल अपराधी हैं तो उन्हें कम से कम मृत्युदंड या आजीवन कारावास नहीं दी जा सकती, बल्कि उनको सुधार गृह में रख करके सुधरने का मौका दिया जाता है और उनके लिए कम सज़ा का प्रावधान है। तो इस प्रकार से इन कानून को भरे लिखा गया है कि सभी व्यक्ति एक समान, लेकिन इसके अपवाद भी हैं। यह है समता का अधिकार। दूसरा है अनुच्छेद 15 में धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग इत्यादि के आधार पर या जन्म स्थान के आधार पर किसी व्यक्ति के साथ विभेद नहीं किए जा सकते हैं। यह है अनुच्छेद 15 में। अब अनुच्छेद 15 को कई भागों में बांटा गया है, 15 1, 15 2, 15 3, 15 4 और 15 5। अब हम लोग जानेंगे कि इस पांचों में अलग-अलग क्या प्रावधान है। अनुच्छेद पंद्रह एक में कहा गया है कि धर्म, जाति, लिंग इत्यादि के आधार पर किसी के साथ विभेद नहीं किए जा सकते हैं, जबकि पंद्रह दो में हम विभेद नहीं किया जा सकते हैं। लेकिन एक बात शब्द जोड़ा गया है, केवल इस आधार पर, ये देख रहे हैं लिखा हुआ है, ये केवल धर्म, जाति, मूल निवास स्थान के आधार पर। इसका मतलब हुआ इसके अलावे किसी अन्य आधार पर किया जा सकता है, जैसे भाषा के आधार पर, निवास स्थान के आधार पर कर सकते हैं। इसलिए कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर निवास स्थान के आधार पर क्षेत्रीय लोगों को सरकारी नौकरी में नियोजन किए जा सक किए जाते हैं। अब अनुच्छेद दो क्या कहती है? अनुच्छेद दो कहती है कि धर्म, जाति, लिंग इत्यादि के आधार पर, मूल वंश, जन्मस्थान के आधार पर किसी भी व्यक्ति को सार्वजनिक संपत्ति, सार्वजनिक स्थान को उपयोग करने से रोका नहीं जा सकता है। जैसे स्कूल, रेलवे, सड़क या भो सामूहिक भोजनालय हो, तालाब हो, सार्वजनिक कुआं हो, वैसे स्थान पर किसी भी व्यक्ति को आप रोक नहीं सकते हैं, जो हमारा अनुच्छेद पंद्रह दो कहती है। किसी को धर्म जाति के आधार पर आप रोक नहीं सकते हैं सार्वजनिक संपत्ति को उपयोग करने से। अनुच्छेद तीन में लिखा है, अनुच्छेद पंद्रह एक दो में जो भी बातें लिखी गई हो, ये पंद्रह तीन, पंद्रह चार, पंद्रह पाँच उसके अपवाद हैं। अपवाद इस मामले में जो बातें पंद्रह एक और पंद्रह दो में आपने वर्णित किया, उसके ठीक विपरीत बात किए जा रहे हैं। अब जैसे पंद्रह दो में, पंद्रह दो में विभेदात्मक ये है कि इसमें महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष कार्यक्रम की बात कही गई है। अब जैसे महिलाओं के अधिकार को रक्षा करने के लिए महिला आयोग की गठन की बात, महिलाओं को के लिए उन्नति के लिए कल्याणकारी कार्यक्रम विशेष रूप से किया जाने की प्रावधान है, और साथ साथ पंद्रह तीन में ही बच्चों को उन्नति के लिए शिक्षण संस्था स्थापित करने के लिए भी प्रावधान किया गया है, यानी महिलाओं और बच्चों को के लिए विशेष प्रावधान पंद्रह तीन में किए गए हैं। अब पंद्रह चार में क्या है? पंद्रह चार में कहा गया है कि सामाजिक शैक्षणिक दृष्टिकोण से पिछड़े वर्ग एस सी, एस टी यानी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जान जनजाति को कल्याण के लिए, उन्नति के लिए विशेष कार्यक्रम का आयोजन करना, यह है पंद्रह चार में। अब पंद्रह पाँच क्या कहती है? पंद्रह पाँच कहती है कि अल्पसंख्यक स्कूल को छोड़ करके या अल्पसंख्यक विद्यालय को छोड़ करके जितने भी सरकारी स्कूल कॉलेज हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज हैं या मेडिकल कॉलेज हैं, उसमें एस सी, एस टी या अन्य पिछड़े वर्गों को आरक्षण, प्रवेश में आरक्षण का प्रावधान। ये सरकारी नौकरी का आरक्षण नहीं है, बल्कि सर कॉलेज में नामांकन करने के लिए, चाहे वो इंजीनियरिंग कॉलेज हो या मेडिकल कॉलेज हो, उनमें नामांकन में आरक्षण का प्रावधान किया गया है, जो अनुच्छेद पंद्रह पाँच में है।
अब बात करते हैं सोलह में। सोलह में वर्णित है लोक नियोजन में अवसर की समानता। लोक नियोजन में अवसर की समानता का वर्णन अनुच्छेद सोलह में है। इसका मतलब ये हुआ कि भारत के सभी नागरिकों को सरकारी नौकरी में नियोजन या नियुक्ति होने का अधिकार होता है। अब अनुच्छेद सोलह में अवसर की समानता को भी कई खंड में बांटा गया है, सोलह एक, सोलह दो, सोलह तीन, सोलह चार और सोलह पाँच। अनुच्छेद सोलह एक और सोलह दो में एक समान ही बात कही गई है। यह कही गई है कि जाति, धर्म, लिंग, स्थान, लिंग या निवास स्थान के आधार पर किसी व्यक्ति, किसी नागरिक को सरकारी नौकरी में या सरकारी नियोजन में किसी के साथ विभेद नहीं किए जा सकते हैं। यह बातें अनुच्छेद सोलह एक और दो में कही गई है। लेकिन इस समता के अधिकार का कुछ अपवाद भी हैं, जैसे सोलह तीन, सोलह चार और सोलह पाँच में। अब सोलह तीन में क्या कहा गया है? सोलह तीन में कहा गया है कि निवास स्थान के, निवास विषयक प्रावधान के अनुसार निवास स्थान के आधार पर कुछ राज्य को अधिकार दिया गया है कि वो अपने यहाँ स्थानीय नौकरी में, अपने यहाँ नौकरी में स्थानीय लोगों को प्राथमिकता दें, खास करके छोटी नौकरियों में। वर्तमान में यह बात अभी आंध्र प्रदेश में लागू है। अब बात करते हैं सोलह चार में। सोलह चार में है सरकारी नियुक्त में समय साफ लिखा गया है कि अगर सामाजिक या शैक्षणिक दृष्टिकोण से पिछड़े वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और वर्तमान में ई डब्ल्यू एस यानी ऊंचे जातियों में जो सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग हैं, सबको सरकारी नौकरियों में आरक्षण का प्रावधान किया गया है। जब भी आपसे पूछा जाए सरकारी नौकरियों में आरक्षण का प्रावधान किस अनुच्छेद में, तो वह अनुच्छेद सोलह चार में है। और किनको किनको, चाहे जितने भी आरक्षित वर्ग हैं, वो या तो ओबीसी हों, एससी एसटी हों या वर्तमान में ईडब्ल्यूएस को दिया गया है, इन सारे नौकरियों में आरक्षण का प्रावधान अनुच्छेद सोलह चार में ही है। अब अनुच्छेद सोलह पाँच में क्या गया, इसमें लिखा गया है कि अगर अल्पसंख्यक कोई संस्था हो, कोई विश्वविद्यालय हो या कॉलेज हो, तो उस अल्पसंख्यक विद्यालय या विश्वविद्यालय या कॉलेज में उसके संचालक उस धर्म के लोग ही होंगे। जैसे अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में हैं, उनके प्रिंसिपल जब भी होंगे तो किसी अल्पसंख्यक समुदाय, खास करके मुस्लिम समुदाय के ही होंगे। यह बातें संविधान के अनुच्छेद सोलह पाँच में प्रावधान किया गया है। अब अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद सत्रह में लिखा गया अस्पृश्यता का अंत। अस्पृश्यता मतलब होता है छुआछूत, छुआछूत को प्रतिषेध किया गया है। और संविधान के अनुच्छेद पैंतीस में संसद को अधिकार है कि अस्पृश्यता से संबंधित कोई कानून बना सकते हैं और संसद इस अधिकार का प्रयोग करते हुए 1955 में अस्पृश्यता उन्मूलन कानून पारित कर दिया। अस्पृश्यता उन्मूलन कानून पारित हुआ 1955 में, लेकिन 1976 में इसका नाम बदल करके रख दिया गया समान सिविल संरक्षण अधिनियम 1955 कर दिया गया, जो हमारे देश में अस्पृश्यता को अंत करती है और उसके तहत अगर कोई उपजी समस्या हो तो उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। यह प्रावधान हमारे अनुच्छेद 17 में है, अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया है। अब अनुच्छेद 18 समता का अधिकार का अंतिम प्रावधान 18 में किया गया है। 18 में है उपाधियों का अंत, और 18 को भी कई भागों में बांटा गया है, 18 एक, 18 दो, 18 तीन और 18 चार। अनुच्छेद 18 एक में कहा गया है कि राज्य, विद्या और सेना के सिवा किसी को उपाधि नहीं दी जा सकती, यानी सेना या विद्या के अलावे कोई उपाधि नहीं दी जा सकती है और उपाधियों का अंत किया गया है। अनुच्छेद 18 दो में कहा गया है कि कोई व्यक्ति, कोई भारतीय विदेशी राज्य से कोई उपाधि प्राप्त नहीं करेगा। 18 तीन में कहा गया है अगर कोई विदेशी भारत में भारत सरकार के अधीन या राज्य सरकार के अधीन कोई लाभ के या विश्वास के पद पर कार्यरत हैं और वैसे व्यक्ति को अगर कोई विदेश से पुरस्कार या कोई पुरस्कार दिया जाता है तो वो पुरस्कार तभी ग्रहण करेंगे जब उन्हें हमारे भारत के राष्ट्रपति अनुमति दें, तब ग्रहण करेंगे, अन्यथा वो विदेशी भी अगर हमारे देश में लाभ के पद पर, विश्वास के पद पर हैं तो उनको नहीं दिया जा सकता है। और अगर वो उपास पुरस्कार लेते हैं तो हमारे राष्ट्रपति के अनुमति से लेंगे। अनुच्छेद 18 चार में उसी को भी, भी, भी व्याख्या की गई है कि भारत के लोग हों या विदेशी जो हमारे देश में लाभ के पद पर हैं या विश्वास के पद पर हैं, अगर वो कोई पुरस्कार, विदेशी पुरस्कार ग्रहण करना चाहते हैं तो राष्ट्रपति के अनुमति से ही वो पुरस्कार ग्रहण करेंगे। यही है हमारा समता का अधिकार जो 14 से 18 तक में वर्णित है। इसी के बारे में आज हम लोग बात किए और आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। फिर हम अगले मूलाधिकार के बारे में दूसरे वीडियो में हम बात करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।